पिमत तो मैं चुकाऊंगा तेरे अंतिम संसकार की अंगत सिंग बरार नहीं आता है लेकिन दवी अंगत की नजर साइबा के पेंटिंग पर पड़ता है लेकिन साइबा के पेंटिंग के सभी तारी भी करते हैं तबी घुमते हुई वहां अंगत आ जाता है और वो भी साइबा के पेंटिंग का तारी बहुत ज़्यादा करता है लेकिन इस कहानी में ट्विश्ट आता है अब क्योंकि इस पेंटिंग को लेकर अंगत के मन में खरीदने का जोस आता है कि लेकिन उसे ये नहीं पता होता है कि यह पेंटिंग साहिबा की है लेकिन अंगद का जानकर इस penting की कई गुना कीमतों में लगा कर खरीद लेता है लेकिन खास बात तो यह है कि साइबा सवभाग्य से एक्जवीशन से बाहर होती है तब ही इस penting को बरार यानी अंगद ने इस penting को blank check देकर खरीद लेता है लेकिन रोमियो नहीं चाहता था कि किसी भी सूरत में साइबा की penting अंगद खरीद पाए क्योंकि penting के मात्यम से साइबा और अंगद को पास आने को एक मौका भी मिल सकता है लेकिन ये मिर्जा को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है कि अंगद ने साइबा की penting खरीद ली है लेकिन जब ये बात साइबा को पता चलता है तो साइबा अंगद से मिलना चाहती है और अंगत से मिलने के बाद अंगत से बहस कर लेती है और वहां से जाने लगती है तभी वहीं सीरत और मिर्जा दोनों मिलकर साहिबा के खिलाब चाल चलना सुरू कर देते हैं लेकिन अंगत को नहीं पता होता है कि जो पेंटिंग अंगत ने खरीदी है वो पेंटिंग तबी अंगत गुसे में भी साहिबा से बात करता है लेकिन ये सब मिर्जा देख लेता है और ये सब उसे पसंद नहीं आती है इसलिए मिर्जा अंगत को मारने के लिए प्लैन करता है और चाल चल कर किसी तरह साहिबा के पास खून से सने कपड़े और उसके घड़ी साहिबा क पास भेज देता है ये एपिसोड आप लोगों को आगे देखने को जरूर मिल सकता है और ये सीरियल के एपिसोड इतना लंबा क्यों खीचा जा रहा है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और साथ ही अपना राय देना मत भूलिएगा और अभी तक आप हमारे चैनल को सस्क करना मत भूलिएगा और वीडियो को फूरा फूल वाच जरूर किया करिए धन्यवाद